आप देख रहे हैं TNB नमस्कार TNB में आपका स्वारत है आपने वो कहावत तो सुनी होगी कि जो शादी का लड्डू है जो खावे वो भी पच्टावे जो ना खावे वो भी पच्टावे इसका मतलब यह होता है कि शादी का लड़ू जो खाता है वो भी पस्ताता है और जो नहीं खाता है वो भी पस्ताता है लेकिन एक आदमी जो है वो 37 बार शादी कर चुका है लेकिन अभी इसको जो है कोई पस्तावा उसको नहीं हो रहा है तो आईए बने नजर डालते हैं इस वीडियो पर उसके बाद आपको बताते हैं इसके पीछे कहानी तो जैसे कि आपने देखा इस वीडियो में कि एक जो व्यक्ति है वो शादी कर रहा है बहुत ही साधारन सा वीडियो है लेकिन आप सोच रहे होंगे तो हम रिष्टदार को बुलाते हैं शादी में शरीक होने के लिए लेकिन इस वीडियो में जो भीड आपको दिक रही है यह कोई रिस्तदार नहीं है जो है इस वेक्ति नेशच्टिस बार शादी किया है उसमें 28 बीवी जो है जिन्दा है तो इस वीडियो है इसमें उनकी 28 बीबी नजर आ रही होंगी आपको तो मतलब इनकी जो शादी है इसमें जो शरीक हुए है वो हुए है 28 बीबी 135 बच्चे और 126 पोता पोती तो समझ सकते हैं कि इस अकेले आदमी का कितना बड़ा परिवार है और इतनी वार शादी करने के बाद भी इनका मन न के वजए से बहुत वाइरल हो रहा है और इसके बाद जो है लोग इस पर काभी मज़दार कमेंट करते हुए भी नजर आ रहे हैं जारा नजर डालते हैं कमेंट सेक्शन पर लिए तो जैसे कि हमने कमेंट सेक्शन में देखा कि किसी ने तो उनको लिजेंड करार दे दिया तो किसी ने इनको किस्मत को लेकर वावाही कही और किसी ने कहा कि वा क्या किस्मत है हमसे एक नहीं समलती और चच्चा ने इतने शारी जो है शादिया कर रखी है वाही जो है कुछ तो अलग एक मिक्स्चर अप कमेंट्स देखने के लिए कमेंट सेक्षन में मिलें लेकिन अब यह है कि इस तरीके से वाइरल होती रहती है क्योंकि यह अभी इंटरनेट का जमाना है कुछ अद्बूत अकल्पी निया या फिर कुछ ऐसा भी सर्प्राइजिंग कुछ रहता है जो लोगों के लगता है कि या यह तो बहुत अलग है तो वह वाइरल हो ही जाता है अब इसके पीछे का क्या कारण है कि ब्लाइज और शादि क्यों की है यह तो उन्हें ही पता होगा लेकिन इसी तरीके के लिए मज़दार वीडियोस के लिए और देश और दुनिया की आइकन शेर करना ना भूले